कि नमस्कार साथियों वेदान्त क्लासेज अजमेर के यूटूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत अभिनांदन विध्यार्थियों आज हम चर्चा करेंगे 25 दिसंबर 2023 से रिलेटेड जो भी करंट फेक्ट बनते हैं उसके उपर इसके उपर चर्चा करेंगे करंट अफे ऑफेर्स के साथ जुड़े हों उन्हें को देखेंगे ना तो आज का जो पहला वह इह है कि हाली में 23 दिसंबर को राश्टी-किसान दिसम्भार को मनाया जाता है 23 December को मनाया जाता है और इस दिन किसकी जैन्टी होती तो चोदरी चरनब सिंग जी जैन्टी पर मनाया जाता है चोदरी चरण सिंग जी थे कौन तो भारत के पांच वे नंबर के परदान मंत्री थे और 28 जुलाई 1979 से लेके 14 जनवरी 1980 तक ये भारत के परदान मंत्री रहे थे विद्यारतियों मिनिस्टर रह चुके हैं भारत के चोदरी चरण सिंग जी का जो जनम है वह 1902 में हुआ था और इनका जनम हुआ उत्तर प्रदेश में कहां पर हुआ उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में पूचा जाए तो मेरट जिले में हुआ था नूरपूर में कहां पर जैन्ती पर ये दिवस मनाय गया विद्यारतियों किसान दिवस तो इसकी थीम क्या थी तो इसकी थीम थी डिलिवरिंग स्मार्ट सॉलुशन और सस्टेनेवल फूड शुकुरिटी एंड री साइलेंस इस पार कि इसकी थीम है तो थीम का भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि जैन्तियों के आउसर पर कौन-कोन से इंपोर्टेंड य स्मनाये जाते हैं इनको भी जान लेते हैं क्योंकि रिलेटट है द्यार्तिय यह बी बार्र जानवरिकों को 地方 मनाए जाता है राष्टि यवा इवस मनाए जाता है फिसकी जैन्ति पर मनाते हो स्वामि वहेकावाए आछानन जी की जैनती पर मनाते हैं इसी प्रकार 21 जनवरी को तो प्राक्रम नाया जाता है यह सुवाज प्रसीपार और 24 जनवरी को मनाते हैं वो अंटीनि को प्रदान मंतरी के रूप में सपत लिती इंद्रा गंधि का कौन सा मनाया जाता है साइध दिवस मनाया जाता है तो साइध दिवस कम मनाया जाता इसी परकार 21 मही को भी एक इंप्पोर्टेंट दिवस मनाया जाता है interacted आतंगबाद विरोधी दिवस क्योंकि भारत के पूरु जो परदानमंत्री ते राजिव गांदी जी उनकी पूर्णी तित्री के उसर पर ये मनाया जाता है 20 अगस्ट को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो सद्वाहोना दिवस मनाया जाता है और किसकी जैनती होती इस दिन कि से राय और खेल के चहतर में जो सबसे बड़ा पुरुषकार दिया जाता है सरवत पुरुषकार होता है उसका नाम क्या होता है कमेंट करके बता दीजी जल्दी विजयार तो महान सितंबर को रास्टी शिक्सक दिवस मनाय जाता है और यह किस के मतलब जैनती पर मनाय जाता है तो डॉक्टर सरुप अली रादा कर्शन की जैनती मन बनाय जाता है जिनको बारत रतन भी मिल चुका है जो कि एक महान सिक्सक भी थे और 15 सितंबर को जो मनाय जाता है वो रा चोह चाहिना जाता है ये भ KP गधीति के साथा भीज को युद्व्व Cinderella अफर कुविल आंदी की जैनती होती है और mi escri चाहतर डिवस डॉक्ट्र एपीजी अब्दूल्क्LAM की जैनती होती है। मिसाल में नाम से जाना जाते हैं भारत के पहले जो इंचिनियर से से राष्टपती बनेती है। दोक्टर एपीजू अब्दूलकolamtheen विद्यार्ति यूँ होए। इंगतीस अक्टूबर के दिन होती है विद्यारति और सरदार वल्लब वाई परतेल की जो सबसे उची परतिमा विश्व की सबसे उची परतिमा इनीगी है तो स्टेच्टी ओप यूनिटी कहते हैं और वो कहां है गुजरात में काँ पर है केवड़िया गुज़रात में और देखिई विद्यार्तिव 15 नॉवंबर को कौन सा इंपोटेंट दीवस मनाए जाता है बात के पहले परदानमंट्री चाचा नेरू जवालल नेरू इनकी जैन्ती पर मनाए जाता है और 23 दिसंबर को कौन से बिहारी बाज पर उनकी जैन्ती होती विद्यार्तियों इस पर मनाया जाता सुसासन दिवस और सुसासन दिवस को कल वाले वीडियो में हम बड़ा डिटेल से ले लेंगे और देख लेंगे इसको अगला फेक्ट है का हाली में साक्सी मलिक कुस्ती महासंग के नए परमुक के चुनाओं के बाद कुस्ती से सन्यास लेने की गोशना कर दी है यह विद्यार्तियों आपको जो दिकाई दे रही है यह कुस्ती पहलवान है महिला कुस्ती पहलवान है इन्होंने अभी सन्यास ले एंडिया है इसके जो अद्देक्स ते बर्ज बुसन उनके ऊपर योन सोशन का आरोप लगाया गया था तो फिर उनके जो काफी कलोज ते संजे सिंग उनको वापस बर्ज बुसन जी ने तो दे दिया इस्तीपा फिर उसके बाद में उनके इस्तान पर जो चुनाव जीत के को जलना सही नहीं रहेगा और काफी कुछ मुद्दो को लेकर इन्होंने इस्तीपा दे दिया हलाकि आज अभी साम को न्यूज में देखा जा रहा था भी द्यारतियों कि जो संजे सिंग है वो भी इसके अद्देक्स नहीं रहेंगे इनके उपर भी खेल मंत्रा लेने निरने से यह फ्रसन बनने के अब की बार संभावना है तो उसमें कास से पदक जीता था तो रियो ओलंपिक 2000 मेडल जीता था तो ब्रॉंज मेडल जीता था एक तो यह याद रखना इसके अलावा इन्होंने जो कॉमन वेल्ट गैम होते हैं उसमें गोल्ड मेडल जीता हैं और 2014 में तो इतने सारे मेडल जीत विद्यार्टि भारत देश के लिए तो फिर बर्ज भुसन वगरा उनके उपर जो भी है जांच की जाए वास्तों में जो सारी चीजें हैं उनकी एक-एक बिंदू की जांच होनी चाहिए और इस पक्स नहीं चाहिए देखो मैं किसी पार्टी विशेज की बात नहीं कर रहा हूं कॉंग्रेस विजेपी मैं किसी का पक्स नहीं लेता हूं मैं बिल्कुल जो सच बात है वह आपको बता रहा हूं बाकि आपके व्यक्तिगत मत है वह सब सविकार है और वह आपके खुद के व्यक्ति और भी मैंने इसके बारे में बताया था रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के भारत में कुष्टी सासी एक निकाए हैं इसका हेड़कौाटर नहीं दिल्ली में हैं और इसके अध्यक्स संजे सिंग को अभी चुना गया है लेकिन ऐसा बताया जा रहा है न्यूज में कि य से हैं यानिंग उनाइटेड वल्ड रैसलिंग विद्याएब कि से वैस्वी की तरव थे यू है ही तो बारत लेवल पे दो साल्थन संसे मना और प्र्याइब औरなた चिकानी खेड़कानी हरेस्टमेंट का आरोप इनके उपर लगा गया है जब महिला सेक्शुल हरेस्टमेंट का आरोप लगा रही है तो ऐसी कि इस तरिये लेवल पर जांच होनी चाहिए अगर कोई मंत्री है चाहिए सांसद है चाहिए किसी भी पार्टी से समधित है उनके खिलाब बिल्कुल सब्सकार का दबाव आजाए जांच अधिकारी होता है उसको निस्पक्स जांच करने चाहिए आगे देखिए कुछ परमुक इस्तिपए हैं इस वर्स के जैसे नरेंदर सिंग तोमर जी ना भी दिया प्रलाहत सिंग जी ने दिया लासिंग पटेल रेनुका सिंग यह जो के कुछ फेदर सेश्रेय केन्दर लेवल स्टिपघट फेन लिव भी दिया और इस्तिपां के जी सेद्व और आनंत महेंजवरी चीओ के किन्दरी कानुन हुघ आञे अगला फेट्ट्रा में सभान को गणित में रामानुज पुरुस्कार 2023 दिया गया तो रामानुज पुरुसकार किसको दिया गया वे द्यार्टियों पुरुकिस्टिनुक जहनग को दिया गया इता है करम तो कई बार यह भी पूचा जाता है कि रास्टी गणित दिवस का मनाया जाता है और इसी सुभ आउसर पर इनको यह सस्तर रामानुज पुरुस्कार दिया गया है और रूई किस्यांग जांग एक गणितज्य हैं और और अमेरिका के बरकले में कैलिफोर्नियों यूनिवर्सिटी में एक असिस्टेंट प्रोपेसर अभी द्यारती हो और इस पुरुसकार में 10,000 QSA डॉलर दिया जाता है अभी द्यारती हो और यह पुरुसकार 32 वर्स से कम उमर के जो गनितज्य होते हैं उन्हीं को दिया जाता है यह श्री निवास रामानुजा की सम्मान में शुरू किया गया एक पुरुसकार है अगर आप से पुचे जह रास्टे गणित दिवस का मनाया जाता है तो इसी परकार और कुछ इंपोर्टेंट पुरुसकार इंको जान लेते हैं जैसे सिव संक्री जी को कौन सा पुरु स्वाव्यास सम्मान 2023 और सी एस लक्षमी या अमभाई को कौन सा पुरुषकार मिला टाटा लिट्रेचल लाइब टाइम अच्विमेंट अवार्ट से इनको समानित किया गया सवातिनाएक को नॉर्मल बॉर्लोग फिल्ड अवार्ट 2023 यह सारे याद रखना भी द्यारतियों इसी प्रकार जो पॉल लिंच है उनको 2023 इसका बुकर पुरुषकार दिया गया और सफिना उसे इनको सिक्सा के लिए वाइस पुरुषकार दिया गया और जावेद अक्तर को पदम पढ़ी लाइप टाइम अच्विमेंट अवार्ट दिया गया पट्सन या दा जूट कॉर्परेशन ओप इंडिया लिमिटेड के दवारा एक एप लॉंच किया है और एप जो आपको इमेज दिखाए देरी इसको देख लीजी डंग से आगे देखो कपड़ा मंत्री को ने बारत के भी बरतमान में केंद्री कपड़ा मंत्री को ने तो प्यूस गोईल जी है को ने कपड़ा मंत्रा लेकिए जो सचीव रचना सान ने लौंच किया इसे पो जिसके अनुसार यह एप्लिकेशन जूट की खेती पर पर आनुमान और खरीद नीतियों पर जानकारी परदान करेंगा मतलब जूट से रिलेटेड यह काम करेगा विज्यार्तियों चाहे वो खरीदने से संब्दी तो जो भी सारी इसमें आ जाएंगी इसी वर्ष्व विज्यार्तियों कुछ और कुछ चर्चा में रहें इनके बारें बताया था इसी परकार जो ग्राम मंच की आई एस एप है इसको पंचाई तिराज मंत्रा लेकर दवारा शुरू किया गया और एम्प्लिफाइट टू पॉइंट जीरो पॉर्टल आवास एम सहरी मामलों के मंत्रा लेकर दवारा शुरू किया गया एए आई एन डैस परकार विद्यार्टियों जो बारती रास्ति राजमार्ग प्रादिकन यानि की नेशनल हाईवे अटरिटी ऑप इंडिया के दवारा शुरू किया गया इसी परकार मिर्ट ब्रेक्स आंदोलन एप है के दवारा शुरू किया गया तो कुछ पर्ट्र और कुछ एप इनका भी हमने रिवेजन कर लिया है अगला फेटा विद्यारतियों के हाली में ग्रामिन विकास मंत्राले ने श्योम साहिता समो के उत्पादन उत्पाद बेचने के लिए जियो माट के साथ समझोता किस ने किया है जो ग्रामिन विकास मंत्राले उसके दवारा विद्यारतियों यह समझोता किया गया है और यह सम यह समझोता दीन देल अंतोदेय योजना और रास्ति ग्रामिन आजी वी का मिसन के तैट समझोता किया गया है आगे देखो यूमार्ट आया है चर्चा में तो जियो मार्ट के बारे में कुछ इस्टेटिक पॉइंट भी जान लेते हैं जियो मार्ट का नाम आपने सुना होग इसकी स्टापन 2019 में होई थी और इसका हेड़कॉर्ट नवी मुंबई में है चैर परसन है इसके वर्तमान में वो मुकेस अंबानी है अगर इसके सियो की बात करें तो संदीप वारंगत्ती है विद्यारतियों क्यों का पूरा नाम क्या होता है तो मुख्य कारियकारी अधि और अगर बात करें हम इसको इंग्लीज में पूरा नाम क्या होता है तो ची एक्जेक्टीटी ओफिसर इसका पूरा नाम होता है अगला फेक्ट है हाली में MSME मंत्रा लेने तीन योजलाइन लॉंच की विद्यारतियों कितनी इन योजलाइन लॉंच किये हैं और इसके दव और इस एम का मतलब क्या मीडियम और एक मतलब एंटरप्राइज अगर हिंदी में बात करें तो सुक्सम लगू एम मध्यम उद्यम इसका नाम होता है तो इस मंत्रा लेके दवारा अभी हाली में तीन योजनाई शुरू की गई तीन कौन कौन सी MSME गिप्ट योजना MSME स्प गिफ्ट और एक इस ओनलाइन विवाद जो हता है उसके समधान के लिए यहां जो गिफ्ट आया है तो गिफ्ट का पूरा नाम भी पता होना चाहिए इसका पूरा नाम होता भी द्यार चाहिए गिरिन इन्वेस्टमेंट एंड फाइनसिंग और ट्रांस्फोर्मिंग इसकी नाराइंट तातू राने कौन है नाराइंट तातू राने हैं इसी परकार अगला जो फेक्ट है हाली में संतो जहां को स्री लंका में बारत का नया हाई कमिशनर न्यूक्त किया गया है तो स्री लंका में हाई कमिशनर किसको न्यूक्त किया गया है राजदूस जिसको बोलत कि गया विद्यार्तियों और संतोज जहां इसके इस्तान पर आये हैं गोपाल बागले कि इस्तान पर आये हैं इन से पहले स्री लंका में गोपाल बागले थे अब गोपाल बागले जी को स्री से तक रखाए अस्ट्रलिया उच्छाय उक्ति लगा दिया गया विद्यारतियों तो जानेगे इससे पहले विद्यारतियों यूरोपियन संग क्यों में यूरोपियन संग बेल्जियम लक्जंबर्ग में भारत के राज़दूत के रुपमे कारीय कर चुके हैं अब और स्री जैसी स्रीलंका कि जो राजदानी कोलumbo होती थी वरतमान में जो क्या है ज्ये वर्दने पूरा है और यह कौन से महाधीप में अता है तो इंद महासागर प्सक्राइब एक द्यूपिय देश है और महाधीप बात करें तो एस्या महाधीप में आता है एस्या महाधीप में भी दक्षनी एस्या महाधीप में आता है महासागर की बात पूचे तो हिंद महासागर मिस्तित है अगर बात करें यहां के परदानमंत्री कौन है तो दिनेश कुना वर्दन यहां के परदानमंत्री बरतमान में यहां पर जो मुध्रा चलती है वो कौन सी चलती रुपया चलती विध्या के कर घाड़ी की चरना में कि अपना सवतनत्रत दियुस का मनाता तो चार फरवरी को मना जाता है अगर ढ़ी ञपना के छी परतीकों की बात करी स्री लंका की तो शिरिलंका के रास्ची हेल है राश्टी फ़ल च कुफरूट है यानि कटले कहते हैं राश्ट्री जो वरक्स है वो सिलोन है या आईरन वूड जिसको कहता है परमुख नदिया यहाँ पर जैसे महावेली गंगा नदी है कालू गंगा नदी है यान वा नदी है जिल गंगा है महा ओया नदी है इन मैंसे जो महावेली गंगा नदी है वो सबसे लंबी नदी है यह नहांके जो परमुक परवत है जैसे विदू रूथ लगला यहाई जो कि स्रिलंका का सबसे उचा परवत माना जाता है यह आठ देश कौन-कौन से जिसकी रूपया मुद्रा होती है तो इसके ट्री के विद्यारतियों मामा सिरी ने बाइस से पाकिस्तान मांगा इस मा का पाकिस्तान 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 इस परकार यह आठ जो देश है इनकी मुद्रा कोनशी होती है रूपया होती जब भी आठ देशों का नाम आ जाए तो यह ट्रीक याद कर लेना मामा सिरी ने बाइस से पाकिस्तान मांगा कि अब स्रीलंका कब-कब चर्चा मैं रात तो विद्यारती उश्चि दिन पहले निंबताया ता कि स्री लंका ने भारत तताच है अने देशों के नागरिकों को मुप्त प्रियठन विजणा देने की जिसे हम स्रिलंका जाना चाहते हैं तो स्रिलंका हमें वीजा देगा और उसके लिए हमसे सुल्क भी लेता है तो स्रिलंका ने भारत और उसके अलावत 6 देश ऐसे हैं उनके लिए वीजा मुक्त कर दिया लेकिन वो परियटन के लिए अगर हम स्रिलंका घूमना चाहें तो हमक बैटलेसों कोुप्त पर्याटन विज़ा देने की गोषना इसके दवरक सिंसे हमें पहले की ती जब ये चर्चा में रहा था अब ऑश्ट्रिया कि राधानी किया केणबरा और और आश्टलेया दोलर की मुद्रह होती कि संसद को पैरलिमेंड के से जानें कि यहां के जो बर्थमान में परधान मंत्री है उनका नाम क्या है एंधनी अल्बनीज को नहीं है और यह कौन से महादीप में आता है और आस्टिलया देश विसु का सबसे चोटा महादीप है और आट में नंबर का जो महादीप बना वो कौन सा बना जी लेंडिया जो न्यूजीलेंड वाला पार्ट है वह क्योंकि झी न्यूजीलेंड ही उसमें इस्थल रूप में बाहर निकल रहा है जलमें जलमग नहीं है विद्यारतियों इसी परकार कुछ परमुक राजदूत और हाई कमिशनर दे रखे हैं एक तरफ तो राजदूत ये हाई कमिशनर का नाम है और एक तरफ किस देश में उनको न्यूक्त कर रहा है वो जैसे अभी संतोज जाको कहा न्यूक्त किया गया है स्रिलंका में किया गया विद्यारतियों सभी निकारगवा और इर्साद एहमद को विधरत्यु सीरिया में किया गया न्यूट ये कुछ दिनों पहले न्यूक्तिया हैं तो यह सारी न्यूक्तिया हम देख रहे हैं वर्बाद कुमार को दक्षिण अफरीका में और नाम्या ह हम्या को सोमालिया में और संदीप चक्रवती को इंड़ोनेशिया में और तरणजीत संदू काहां पर बारत के राजदूत है तो अमेरिका में यूएसे में हैं उएसे में तो यूएसे के वरतमान में चो राष्टवती है वो कोन है और कौन से नम्मर के कमेंट करके बता हुज आखे देखते हैं हाल पुँखचूरत हुआई अड़ो में माने ता दी गई है तो भी द्यारती हो माने तक इसके दवरा दी गई यूनैशको성 सफ़ हरा और आपको यह इमेज में दिनार का नहीं है यह बन् vielä ज़र यह कहां विद्यारती हो तो बैंगलूर का जो एरपोर्ट है जिसको केमप गोड़ा एरपोर्ट के नाम से जाना जाता है क्योंकि बैंगलूर के जो संस्तापक है वो केमप गोड़ा को माना जाता है किसको माना जाता है केमप गोड़ा को माना जाता है तो उन्हीं के सम्मान में इस एरपोर्ट का नाम भी क्या कर दिया गया केमप गोड़ा इंट प्रमिनल टू को यूनेस्को के प्रेक्सी वर्सेल्स 2023 में बैस्विक परसंसा मिली इसे दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाइड़ों में इसे एक माना गया बिल्कुल बता दिया ये इतनी सम्मानित मानेता प्राप्त करने वाला एक मातर भारत का हवाइड़ा बन गया विद गया टैट कश्च ef कान नाम करनाठक और और यह तूब यह सतना थाथ का श्सकर मोहिए है नो सेलंगाना है और यह हाय है यह आन्दक्रदेश यह क्या है एदर आ जाता है टमिल नाडु थिसके साथ सीमा लगाता है तो नीचे की तरब यह जो पहला हुआ यह कैरला है है तो अभी देखते हैं यह किस किससाफ स्माजा करता है लिखावा पूरा इसकी स्थापना 1 NEW151 को इथी करनाटक पर्तिवर्स एक नौमबर को अपना स्थापना दिवस बनाता है और वर्तमान में यहां की जो राजदानी है वो क्या बैंगलुरु है और बैंगलुरु के संस्ता पे कौने कैम पे गोड़ा बैंगल बरत्मान में यहां के जो सिद्धे रमया है कॉंग्रेस पार्टी इसे समझ दीत है राज्य पाल थावर्चंद गहलो जी जो कि 6 जुलाई 2021 से पदिस्था पित है और वरत्मान में यहां से लोक सभा की शीटे राज्ये सभा की सीटे 12 जाती है यहां विदान सभा की बात करें तो 224 है यहां विदान मंडल है वो दिव सदनात्मक है आपको ट्रीक बताई तिन मैंने कुपाटी वा यानि करनाटक यूपी महाराष्ट बियार आंदरप्रदेश और तेलंगाना इस है राज्ये आ जाए तो यहां का विदान मंडल होता है अर्सुन सभा के लावा विदान परिश और यहां का जो वान अक्सर होता है वह यहां का तो करनाटक चाहूँर और के रल को लिखना चाहो तो के एल सकते हैं और इसी पलकार राजस्थान को लिखना चाहो तो पंजाब फोडशाओर चाहरा उनसमीर को और हमाचल प्रृदैश को क्या लिखते हैं यूपी लिखते हैं ऐसे बहुत सारे जितने भी इस्टेट है उनका वहाना linux आपको पता होना चाहिए तो कई बार आपको पूरा जैसे तेलंगा ना लिखने ही का आउसकता नहीं के वह उसका सोट लिख लिए हम आगे और विद्यारती यहां जोग या गर्सोपा जो जल परपात वो पाया जाता है जिसको महात्मा गांदी जल परपात के नाम से भी जाना जाता है इसके लावा यहां काईगा नुकलियर पावल प्लांट भी करनाटक नहीं है बैंगलूर केंपोगड़ा की यहां पर 108 यहां पर है मेंशूर करनाटक में हैं पर इसके अलावए धसनदी पर बना हुआ हुसा करणाट करनाटक में कौन कोन से नेशनल पार्क का किया वियतरती यहूं gratis रास्ट्य उद्यान है ao ऑर नागर होले पार्क है किद्च्व लोक नरत हैं है वो यक्स गान है। उसके लावब डोलू कुनिता तर्चित इस्तल करनाटक के कौन-कौन से तो बैंगलूरू है उडूपी है मंगलूरू है बीदर है यह सारे हैं और जीलो की संक्यात अभी बताई दीगति से विदान मनल दिवसाद नात्मक बात होगी अब करनाटक अभी हाली में कब-कब चर्चा में रहा है तो बिद्यार्तियों बैंगलूरू में सबसे बड़ी जो सरकूरा लेलवे इस्तापित करने की जो योजना बनाए गई थी और इसकी लंबाई 287 किलोमेटर थी उसके लावा बैंगलूरू में नम्मा कंबाला परतियो क्राइब किमंत्री राजनाथ सिंग उन्होंने बैंगलूरू में इंडिया मैनुफेक्ट्रिंग सौ का उध्गातन किया था जो की छटा संस्कान था और तीम ती वह कहती में इंडिया में फॉर्द वर्ल्ड एंड्री थीम के साथ इसका उध्गातन इनके दवारा किया गय पहला पहला राज्य बना और पोशन जागरुकता सूचकांग में इसका दूसरा इस्तान है पहला इस्तान बात करें पहला इस्तान किसका तो पंजाब का है बेंगलूर में इंडिया करनाटक में ही आतियों कि संक्या सरवाधिक है कितने हैं 6300 पिच्चान में द्यान रगना विशु कॉपी सम्मेलन का योजन का हुआ बेंगलूर करनाटक में परती विदायक उच्टम औस संपती में जो सिर्स राज्य हैं वो कौन सा है करनाटक तब यह चर्चा में राता है अ उड़ने वाली गिलहरी देखी गई है जिसका नाम क्या है नाम दफा क्या है नाम दफा है उस गिलहरी का नाम और नाम दफा अभ्यहरन में यह पाई जाती है इमेज आपको दिकाई दे रही है उड़ती है उड़ने का मतलब ऐसा नहीं है कि इसके पंग लगा के उड़ती ह विद्यारती हो एक्टिली में किया यह जो चलांग लगाती है वो काफी लंबी दूरी तक लगाती है तो ऐसा लगता जिसे उड़ रही हो क्या उड़ रही हो तो यह एक परकार से लुप्त परजाती थी लेकिन अभी हाली में बापस से इसको देखा गया है अगर नाम दफा के लिए उड़ान गिलारी का सिंटिफिक नेम देखें इसका सिंटिफिक नेम क्या मिलता है विग्यानिक नाम क्या मिलता है तो विश्व मोयोब एरस बिश्वासी इसका पुरा नाम मिलता है इसे विद्याटिए हो था आई-ई-उ weekend के दवारा गंबी रूप से लुप्त प और देश के बारे में पढ़ेंगे और इस जो यह उड़ने वाले गिलेरी इसका आप यह साइंटिफिक नेम याद जरूर रखना क्योंकि यह परशन बढ़ने की संभावना है आयूसेन आया विद्यार्टी चर्चा में तो आयूसेन के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले त मिलता है इंटरनेशनल यूनियन फोर कंजर्वेशन ओफ नेचर हिंदी में बात करें हिंदी में इसका पूरा नाम क्या मिलता है तो अंतरास्थी परकरती सरक्षन संग इसका पूरा नाम मिलता है इसकी स्तापना पांच अक्टूबर 1948 को हुई थी और फॉन्टेन पलो प्र करती है यह संग विश्व में विभिन सरक्षन संगटनों के नेटवर्क से प्राप जानकारी के आदार पर लाल सूच यानि की रेड लिस्ट में प्रकासित करता है जो कि विश्व में सबसे अधिक संकट ग्रस्ट पर जाती है उनको दर सदें मतलब यह रेड जो बुक होती करना करता है are you sent you का वाय नाम बाखी ज्यादा नहीं रखना यह किन सugene पर करता है तो जीवन और आजी विका के लिए सह्यूisen पर यह कां म करता है इसका उदेश क्या होता है तो प्रति इसका उदेश्व से विद्यार्तियों क्या है अब यह अरुना चल परदेश आगया विद्यार्ति तो आपको यह जो नीला नीला दिकाई दे रहा है यह पूरा क्या है अरुना चल परदेश है तो अरुना चल परदेश देखो अपनी सीमा किस-किस के साथ साजा कर रहा है एक तो बुटान देश के साथ साजा कर रहा है और यह पहले विद्यार्तियों केंद्र सासित परदेश गोसित किया गया था इसको 21 जनवरी 1922 को बाद में पूर्ट भारतिय राज्ये में इसको सामिल किया गया 20 फरवरी उनीशो सट्येशी को अगर अरुनाचल पर देश की बाद करें तो अरुनाचल परदेश की जो राजा नहीं है वह इटा नगर क्या है इता अगर है यहां के जो वर्तमान में सी ए उनका नाम पेमा खंडू है जो की बाज़पापाडि से समंदित हैं यहां के जो राजेपाल ह तरी विक्रम परनाईम हैं विद्यार्तियों और यहां से लोक सभा की सीटे दो जाती है राजे सभा की सीट एक जाती है और यहां विदान सभा की जो सीटे हैं उनकी बात करें तो साथ है यह भारत का सबसे पूरी राज्य माना जाता है यहां का जो राज्य पसु गायल होता ह है उसको मितन भी कहते हैं राज ये पकसी विसार होन भीट बिल कहते हैं दाजि वरक्स की बद खालों करें तो उस्वсь की बात करें तो एक रज बासा यहां की अंग्रे тест यह और गुआट यह लगता द्यैर्टियों और मुझे बता दिजे गवाटे हाइख करनाँ नामकिस्तान है काहन पर असम में और गवाटे आई-कोर्ट के वर्तमान में Chief Justice कौन है बता दिजे देखिए वर्तमान में हाई-कोर्ट की जो पाई कोट बनाता अगर आक्षट के नाम प्रका करें अंगे शीभ रिकिर्टी साचा करन तो है पहरन अक्सर की बात करें करें यहाँ का ए आ अक्सर होता है यहां का इंसको सोट में अर लिकेंगे अरोनाचल परदेश शब्वी आप लिखे तो ए ए यार लिख सकते हैं और अंदरपृदेश में क्या लिखा रहता है तो AP अंदरपर्देश के मामले में क्या लिखा है और अरुणाचल प्रदेश को क्या है história सकते हैं इसी परकार अरुनाचल प्रदेश 2011 की जनगना के अनुसार विद्यार्तियों सबसे कम जनसंक्या गनत्तुबाला राज्ये भी है और कौन-कौन से फैक्ट ही रहे हैं यहां का नेशनल पार्क है पक्के टाइगर रिजोर है विद्यार्तियों कई बार परसन पूचा जा चुक के पागा होर्नबिल फैस्टिवल विद्यार्तियों कौन सा होर्नबिल फैस्टिवल भी यहां मनाया जाता है भारत का पूरवी बिंदू जिसका नाम की बूत है वो भी यहीं इस्तित है राज के बासा यहां कि अंग्रेजी है चिलो की संक्या कितनी 26 है विदान मंडल एक और फैस्टिवल का मनाया जाता है तो यह मनाया जाता नागालेंड में कम अगनाया जाता है इसके अलावा अभी अरोने चलिए प्रदेश को दिया गया था जार्जलिंग की जो चाय है उसको दिया गया था और एक एक जी आई एक्ट भी आ रखा विद्यारती 2003 का वो भी आपको याद रखना है इसके लावा याक चुरीपियों को भी जी टेक मिल चुका है हाउताई अरुनाचल प्रदेश में खामती चावल के नाम से भी एक परसीद है तांग सा टेक्स्टाइ को पहला जी टेक दिया गया 2003 में दिया गया इसके लावा आज का जो अंतिम फेक्ट है वो क्या है कि हाली में राष्टी महिला आयोग की जो पूर्व अद्यक्स हैं जिनका नाम है डॉक्टर मौहीनिगिरी उनका निदन हो गया विद्यारतियों तो जब किसी व्यक्ति चर् सभीना के नागरिक सम्वान होते हैं वह थारत रतन और त्र जृता है पधम भी भूशन सेप्वार्ट दूसरा होता है पधम भूशन और चोता होता है पधम सिर्फी. तो तीसरे नमबर का जो सरवत नागरी सम्मान है वो इनको मिल चुका है यह 1905 में से 1908 में तक रास्टी महिलायोग के अध्यक्सपत पर इन्होंने काम किया रास्टी महिलायोग विद्यार्टियों एक गेर सरकारी सविदानिक संस्ता है रास्टी महिलायोग क्या है गेर 1272 में वार विंडोज एसोसियेशन की स्थापना भी की थी और यह गिल्ड आफ सर्विस की हैड भी रह चुकी है जो कि नई दिल्ली में इस्थित है को विद्यारतियो आज की जो कलास है वह हम एक मौटिवेशनल कोड के साथ इसको समाप करते हैं मौटिवेशनल कोड यह cone विद्यारतियो हो नफिक्विदे चाहिए तो आपकी मंजिल आपको एक दिन पक्का मिलेगी विद्यारतियों थेंक्यू आपने हमारा वीडियो देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको एक क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरू बताना और अभी तक आपने हमारी यूटूब चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज is आप इसको subscribe कीजिए और अधिक से अधिक सातियों के साथ share कीजिए जको आप जितना ज़्यादा सेर करोगे जितने ज़्यादा विद्यारती जुड़ेंगे विद्यारती उतने अच्छे अच्छे आपको कंटेंड मिलेंगे थेंक्यू में तुर।